नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है उनके लिए, स्पेशली जो लोग प्रोग्रेसिव लेंस खरीदने जा रहे हैं या फिर ख़रीद चुके हैं, दोनों लोगों के लिए एक्चुअली। ठीक है, क्योंकि आजकल बहुत सारे ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आपको रिकमेंड करते हैं कि प्रोग्रेसिव लेंस चाहिए और पर्टिकुलर साइज़ का फ्रेम चाहिए जो कि आपके लिए बना हो। तो कस्टमर भी जाता है दुकान पर, पूछता है कि प्रोग्रेसिव लेंस के लिए कौन सा फ्रेम सूटेबल है, वो आप दिखा दीजिए। तो मैं बता दूं कि आजकल ट्रेंड ऐसा है, मतलब लेंस टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा मतलब एडवांस हो चुकी है कि आपको आप बड़ा Frames लेंगे तो भी प्रोग्रेसिव लेंस कंफर्टेबल होगा, छोटा लेंगे तो भी कंफर्टेबल होगा। बस छोटा का मतलब कितना छोटा, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि आप पंद्रह एम एम का ले लीजिए और बोलिए इसमें प्रोग्रेसिव लेंस फिट कर दीजिए, ठीक है। तो मिनिमम कितना होना चाहिए आज हम लोग बात करेंगे, और किस तरह का फ्रेम होना चाहिए आपका उसके बारे में बात करेंगे प्रोग्रेसिव लेंस के लिए। और प्रोग्रेसिव लेंस की जो मिनिमम कास्टिंग है कितनी होती है और कम दाम में आपको प्रोग्रेसिव लेंस विथ कोटिंग कहाँ मिलेगा ब्रांडेड की यदि हम बात करेंगे तो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि कुछ भी वीडियोस हमारी आती हैं तो उसके बारे में आपको पता चल सके जल्दी से। एक्चुअली हेलो ऑल, मेरा नाम है Rakesh Kumar Singh और मैं एक Senior Consultant Optometrist हूँ। स्वागत है आपके मेरे YouTube चैनल में जिसका नाम है Eyecare Expert. Let's start the video. So progressive lens हम लोग एक बड़ा फ्रेम से उसमें भी फिट कर सकते हैं, ठीक है। एक यदि हमारे पास छोटा फ्रेम है हम उसमें भी फिट कर सकते हैं। शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, शेप हमारे फेस पे कौन सा फेस हमें लाइक फ्रेम अच्छा लगता है हम वो फ्रेम एक्चुअली ट्राई कर सकते हैं, वो हमारी पर्सनल चॉइस है, ठीक है। तो जब प्रोग्रेसिव लेंस लेते समय एक ही बात का ध्यान रखना है आपको कि उसकी जो साइज़ है ना, ये जो मतलब बी साइज जिसको हम लोग बोलते हैं, ए साइज़ तो आपको पता चल जाता है। बेसिकली आप देखेंगे तो फ्रेम में दो साइज़ होता है, एक होता है ऐसे जिसको हम लोग बोलते हैं ए साइज, और एक बोलता है वर्टिकल जिसको हम लोग बोलते हैं बी साइज। तो आपको ए और डी तो लिखा रहेगा, डी मतलब ये नोज ब्रिज की साइज़ कितनी है, वो कोई भी किसी का भी फ्रेम उठाएंगे कंपनी का, टेम्पल पे ना लिखा रहता है कि उसकी साइज़ क्या है, तो उसमें सिर्फ आपको ए और डी लिखा रहेगा, मतलब ये size D size, but B size नहीं लिखा रहता है। बी साइज हमें मेजर करना होता है एक्चुअली। तो यदि आप ये जो विड्थ है ना ये मेजर करते हैं, यदि ये थर्टी एम एम से ज़्यादा है, यदि आप साठ कार्डियोर नहीं जाना चाहते हैं तो यदि थर्टी एम एम से आप ये ज़्यादा है तो फिर डेफिनेटली वो लेंस आपको कंफर्टेबल होगा। कंफर्टेबल होने का रीज़न ये है, बता देता हूँ कि ट्वेंटी एम एम आपका हो गया उसमें फिटिंग हाइट और टेन एम एम हो गया है आपका डिस्टेंस एरिया।
सो, ज़रूरी नहीं आपकी जो फिटिंग हाइट है वो 20 एम एम ही हो एक्चुअली, हमने जस्ट ऐसे ही बताया है, क्योंकि वो डिसाइड होता है जब प्रॉपर रूप से मेजरमेंट लिया जाता है। तो हो सकता है 18 भी हो, हो सकता है 15 हो, तो वो डिपेंड करेगा। जब आप कोई भी फ्रेम चूज करते हैं ना, तो आप जो भी ऑप्टिशियंस है आपके उनसे आप पूछ सकते हैं कि ये फ्रेम सूटेबल है या नहीं है प्रोग्रेसिव लेंस के लिए। बट आइडियली जो रिकमेंडेड है thirty M M minimum, ten for the distance, ten for the intermediate and ten for the reading actually. तीनों को मतलब जो भी आपका फ्रेम का बीस साइज है डिवाइड बाई तीन कर दीजिए, दो भाग फिटिंग हाइट, एक भाग आपका डिस्टेंस के लिए, ठीक है। तो उससे पता चल जाता है हमारे फ्रेम की फिटिंग हाइट क्या है और प्रोग्रेसिव लेंस कंफर्टेबल होगा या नहीं होगा एक्चुअली। तो ये फार्मूला है, जब भी आप फ्रेम चूज करते हैं वो आप देख लीजिएगा प्रोग्रेसिव लेंस के लिए, ठीक है। और दूसरी बात, बहुत सारे लोग प्रोग्रेसिव लेते हैं लेंस या फिर फ्रेम लेते हैं, तो फ्रेम में विशेषकर वो देखते हैं कि लुक कैसा है। तो फ्रंट लुक तो बहुत अच्छा आता है, यस ये फ्रेम मुझे बहुत अच्छा लगता है, बट उसकी साइज़ नहीं देखते हैं कि मतलब वो फिट होगा या नहीं होगा। बहुत सारा फ्रेम क्या है, जैसे ही आप पहनेंगे ना ऐसे नीचे सरक जाता है नाक पे। इसका मतलब ये है, ये जो टेम्पल लेंथ है इसकी बड़ी है आपके फेस के अकॉर्डिंग या फिर आपके जो हेड है उसके अकॉर्डिंग वो नहीं बना है, ठीक है। तो जब भी आप Frames लेते हैं इस बात का भी ध्यान रखें कि उसकी जो टेम्पल लेंथ है प्रॉपरली ये जो बैक साइड है यहाँ तक होनी चाहिए आपके ईयर के पास में, ताकि वो ये आगे आने से इसको रोक सके एक्चुअली। नहीं नहीं तो वो फ्रेम क्या होगा ना, बार बार ऐसे सरकता रहेगा आपके नाक के नीचे, फिर आपको ऐसे ऐसे करना पड़ेगा या फिर ऐसे करना पड़ेगा, तो वो करना पड़ता है क्योंकि कंफर्टेबल नहीं होता है। तो जब भी आप फ्रेम लेते हैं तीन चीज़ों का ध्यान रखिए। पहले उसकी टेम्पल लेंथ क्या है, दूसरा वो नोज ब्रिज का साइज क्या है, वेदर वो प्रॉपर रूप से मेरे नाक पे बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है, ठीक है। दूसरा ये जो है हमारा चीक बोन है ना, वहाँ तक साइज अगर है तो वो मैक्सिमम साइज है, उससे बड़ा लेंगे तो फिर लुक आपका चेंज हो जाएगा। कोशिश कीजिए चीक बोन के अंदर में या फिर चीक बोन के बराबर आना चाहिए इसको, ठीक है, तो लुक बिल्कुल परफेक्ट आएगा। बट मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपका ये टेम्पल लेंथ, ठीक है। इसमें देखेंगे तो एक बेंडिंग पार्ट होता है, ये जो देखेंगे तो ये बेंड रहता है, ये जो बेंड है हमेशा कान के पीछे होना चाहिए। यहाँ पे देखेंगे जिसको हम लोग स्टॉपर के रूप में जानते हैं एक्चुअली, कि मतलब ये आगे ना आए, तो उतना है तो फिर आपका वो जो फ्रेम है वो कभी आपको ऐसे कितना भी करेंगे नहीं गिरेगा एक्चुअली। तो इस बात का आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये तो हो गया कि प्रोग्रेसिव लेंस कैसा, मतलब फ्रेम कैसा लेना चाहिए प्रोग्रेसिव लेंस के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे प्रोग्रेसिव लेंस का कास्टिंग कितना है। तो पहले भी मैंने दो तीन वीडियो बना दिया है कास्टिंग के ऊपर, हर एक कंपनी का प्राइस भी आपको बता दिया है, चाहे वो आपका जाइज हो, चाहे आपका वेरिलैक्स या फिर क्विजाल हो, चाहे टाइटन प्लस, तीनों के बारे में बता दिया है।
बट यदि आपको बजट में चाहिए, बजट फ्रेंडली प्रोग्रेसिव लेंस चाहिए, सो अभी जो टाइटन आई प्लस का नया लेंसेज लॉन्च हुआ प्रोग्रेसिव लेंसेज, अपने इंडिया का ब्रांड है, सिर्फ और सिर्फ वन टू फाइव जीरो, बारह सौ पचास रुपये में आप एक प्रोग्रेसिव लेंस पहन सकते हैं, ठीक है। वो भी ऐसा वैसा नहीं, with good brand, with anti reflection and scratch resistance coating के साथ में, और साथ में मिलता है तीस दिन का मनी बैक गारंटी। तीस दिन के अंदर यदि प्रोग्रेसिव लेंस कंफर्टेबल नहीं हुआ तो आप प्रोग्रेसिव लेंस रिटर्न करके बाद में सिंगल विजन ले लीजिए या फिर बाईफोकल ले लीजिए, चॉइस इज योर्स, ठीक है। तो जो सबसे कम कीमत का प्रोग्रेसिव लेंस, वो भी अच्छी क्वालिटी अच्छी गुणवत्ता के साथ में, फी फार्म टेक्नोलॉजी है, 99.6% क्लियरिटी के साथ में, तो वह नया लेंस जो है टाइटन आई प्लस का वन टू फाइव जीरो, ठीक है। इसको बोलते हैं न्यू इंसिया। तो अभी किसी भी स्टोर में जा करके अभी कोई आपको नहीं बता रहा है इसके बारे में, तो आप बोल सकते हैं न्यू इंसिया जो प्रोग्रेसिव लेंस है उसे आप मुझे दे दीजिए, ठीक है। तो one of the best progressive lens है कम बजट में, वो भी इंडिया का, ठीक है। वहीं अगर थोड़ा सा बजट ज़्यादा है तो आप जाइज़ का ट्राई कर सकते हैं, और सिमिलर बजट और है तो आप क्रिजाल रिलैक्स ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोनों कंपनियों का जो प्रोग्रेसिव लेंस है starting from the five thousand above, पाँच हज़ार के ऊपर ही किसी भी इंटरनेशनल कंपनी का प्रोग्रेसिव लेंस स्टार्ट होता है। यदि आप अच्छी क्वालिटी का लेंगे तो उसका सब मटेरियल लेंगे, बेस मटेरियल लेंगे, मतलब एक सब कैटेगरी होता है ना कि मतलब नाम तो लिखा है ऊपर में कुछ और, main brand, marketed by, manufactured by, तो सभी आपको कम में मिलता है। बट डायरेक्ट कंपनी का चाहिए तो महंगा आता है। कोटिंग आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं प्रोग्रेसिव लेंस का, depend on the your requirement actually, क्या ज़रूरत है आपको उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। जैसे नॉर्मल लाइफ है तो स्क्रैच एंटी ग्लेयर काफ़ी है। यदि आप डिजिटल डिवाइस वगैरह नहीं यूज करते हैं, यूज करते हैं तो ब्लू फिल्टर ले लीजिए। ड्राइविंग वर्क करते हैं तो ड्राइव जी ले लीजिए। आपको थोड़ा क्लियरिटी ज़्यादा चाहिए तो क्लियर साइट है। टफर मटेरियल चाहिए जिसमें स्क्रैच जल्दी ना आए और with six seven others coating, तो क्लियर साइट जी ले लीजिए। ये सभी कोटिंग्स हैं जो कि आपको आती हैं उसमें, ठीक है। और प्रोग्रेसिव लेंस में आपको तीन चार कैटेगरी होती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं नहीं सब प्रोग्रेसिव लेंस सेम होता है, बट सेम नहीं होता है, क्योंकि सबका अलग अलग होता है। किसी में देखेंगे फील्ड ऑफ विजन इतना है, किसी का इतना है, किसी का इतना है, वो कैसे पता चलेगा? क्योंकि बन के आता है तो लेंस ऐसा रहता है। फिर जब आपको एक्सप्लेन किया जाता है आपको कुछ ऐसा दिखता है बुक में, ठीक है। ये है आपका लाइक नीचे का reading area, distance area, side में वो है वेस्ट एरिया, बीच में आपका इंटरमीडिएट एरिया, ठीक है। फिर जब बन के आता है ऐसे ही रहता है हमारा प्रोग्रेसिव लेंस एक्चुअली, ओके। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आज के प्रोग्रेसिव लेंस के बारे में, और जल्दी मिलेंगे दूसरी वीडियो में। यदि कुछ जानकारी आपको चाहिए इसके बारे में तो डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा, तो हम आपके प्रश्नों का उत्तर उसमें आपको दे देंगे एक्चुअली, ठीक है। So thank you so much, have a good day. साथ में रहने के लिए बाय।